हेलो फ्रेंड, Lii Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी विंटर स्पेशल लड्डू। आटे के लड्डू स्वादिष्ट तो होते ही हैं और साथ साथ में शरीर को एनर्जी देने वाले होते हैं। तो आप भी आटे के लड्डू ज़रूर बनाइए इन सर्दियों में। तो चलिए मैं आपको आसान तरीके से आटे के लड्डू बनाना बताती हूँ या dryfruitladdu. आटे के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम गेहूं के आटे को अच्छे से भून लेंगे जब तक कि आटे का कलर चेंज ना हो जाए और आटे में अच्छी खुशबू ना आने लग जाए। आटे को लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। आटे को आप मीडियम फ्लेम पर ही भूनें। अगर आप हाई फ्लेम पर आटे को भूनेंगे तो आटे का कलर जल्दी से चेंज हो जाएगा, मगर आटा अंदर से कच्चा ही रहेगा, जिससे लड्डू का स्वाद अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ आटे को अच्छे से भून लिया है, आटे का कलर चेंज हो चुका है और आटे में अच्छी सी खुशबू आने लग गई है। लड्डू में डालने के लिए सारे ड्राई फ्रूट को हल्का तल लेते हैं। यहाँ मैंने घी को हल्का गर्म कर लिया है। सबसे पहले मैं काजू को तल रही हूँ। काजू में हल्का सा कलर आ जाए और हल्के से ब्राउन हो जाए तो मैं इन्हें निकाल लूँगी। ड्राई फ्रूट को रोस्ट करने से बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, लड्डू का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो इसलिए हम सारे ड्राई फ्रूट को हल्का सा तल लेते हैं। और अब मैं बादाम को तल रही हूँ। बादाम हल्के से फूल जाएंगे तो हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये देखिए बादाम यहाँ फटने लगे हैं, हल्के फूल गए हैं, तो बादाम भी तल चुके हैं, बादामों को भी निकाल लिया है। इसी तरीके से अब हम Gond को तलेंगे। Gond को हम मीडियम फ्लेम पर ही तलेंगे ताकि ये अच्छे से भुन जाए और फूले और अंदर से भी कच्ची ना रहे। अगर हम इसको हाई फ्लेम पे या गरम तेल में तलेंगे तो ये फूल तो जाएंगी मगर अंदर से कच्ची रहेंगी, जिससे dryfruitladdu का स्वाद बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहेगा। तो Gond को मैंने तल लिया और इस तरीके से हम इन्हें दरदरा कूट लेंगे। और यहाँ मैंने मखानों को भी तल लिया है घी में, तो मखानों को भी इसी तरीके से हम दरदरा कूट लेंगे, सारे ड्राई फ्रूट्स को भी। तो अभी सारे ड्राई फ्रूट को हल्का सा तल लिया है। अब हम खरबूजे के बीज को भी हल्का रोस्ट कर लेंगे जब तक कि ये चटकने ना लगे और हल्का कलर ना आ जाए। तो ये देखिए ये हल्के से फूल चुके हैं और इनमें कलर भी आ चुका है, हल्का इनका कलर चेंज हो गया है। तो खरबूजे के बीज को भी निकाल लेते हैं। आप अपनी मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट इनमें डाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैं सारे ड्राई फ्रूट को हल्का हल्का दरदरा कूट रही हूँ। इसी तरीके से मैंने काजू बादाम को भी दरदरा कूट लिया है। आप चाहे तो इन सारे ड्राई फ्रूट को मिक्सी में दरदरा भी पीस सकते हैं। अब सारे ड्राई फ्रूट को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ मैं खरबूजे के बीज भी डाल रही हूँ और साथ में मैंने थोड़ा गोला, सूखा गोला कसा था उसको भी डाल रही हूँ। तो सारे ड्राई फ्रूट तैयार है, आटा तैयार है और यहाँ मैंने घी को भी मेल्ट कर लिया है।
तो अब सबसे पहले हम आटे में खांड मिलाते हैं। खांड की जगह आप चीनी को पीस के भी मिला सकते हैं। तो जितना मीठा खाते हैं उतना खांड मिलाइए। सर्दी के मौसम में ये ड्राई फ्रूट लड्डू आप ज़रूर बनाइए या आटे के लड्डू आपको बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। इनका स्वाद आप कभी ना भूल पाएंगे। और अब आटे में खांड अच्छे से मिला दिया है। अब हम आटे में घी डालेंगे। घी में बिल्कुल कंजूसी ना करें, तो अच्छे से घी को डालकर भी मिला देंगे। तो ये देखिए आटा घी में भीग चुका है। अब हमने आटे को और घी को अच्छे से मिला दिया। अब लड्डू बनाना, आटे के लड्डू बनाने के लिए हम थोड़ा सा मिश्रण उठाएंगे और आटे को बाइंड करते हुए इनको गोल शेप में बनाएंगे। अगर आटे में अच्छे से घी होगा तो बाइंड होने में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगी। तो आप आटे के लड्डू में घी ज़रूर डालें, कंजूसी बिल्कुल ना करें। तो ये देखिए अच्छे से बाइंड हो रहा है एकदम और हम इसको गोल शेप में, लड्डू के शेप में कर देते हैं। बहुत ही जल्दी ये लड्डू बनके तैयार हो जाते हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें सर्दियों के मौसम में ये ड्राई फ्रूट लड्डू।
जरूरत नहीं है क्योंकि तुम पढ़ाई लिखाई करती हो ना।
स्वादिष्ट के साथ बहुत ज़्यादा एनर्जी देने वाले लड्डू बनके तैयार हैं।
हमने तो
अगर आपको ड्राई फ्रूट लड्डू पसंद आए हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।
himani के लड्डू मुझे पसंद आए और मीठा लगा। और इस himani की वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ना भूलें, प्रेस कर दीजिएगा। अगर भूल भी जाए तो मैं बता दूंगी।
Bye bye.
Bye bye.